Hello everyone, welcome back to my channel, this is Sahil और आज की जो हमारी जो वीडियो रहेगी रुद्राक्षमाला के उपपर Actually, इसके उपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी But इसके फिर भी इतने questions है लोगों के पास Like, मैं भी कह सकता हम क्योंकि अभी मुझे इसको पहनते हो तो like 8 months होज गए But लेने के लिए मैंने इसको कम से कम 2-3 महिने मैंने भी इसके उपर सर्च की कहां से लूँ किस तरीके की बहुत से questions होते हैं तो एक एक करके मैं सबके वो points आपको आज clear करूँगा पहला तो है कि रुद्राक्ष का आपको मतलब पताएं कि यह है रुद्र आक्ष आक्ष मिंस आसु तो भगवान शिवके आसु कहने कहते हैं तो अब इसके क्या होते हैं इसके benefits क्या होते हैं लगाने के तो सबसे पहला तो यह आपका physical और mental balance आपका बनाने में आपको help करता है और इसके इलावा जो spiritual seekers होते हैं तो आपको spiritual growth में यह help करता है जैसे की meditation होगी इन चीज़ों में आपको यह help करता है अब इसके इलावा कि कौन इसे पहन सकता है बहुत सा questions यह भी होते कि कौन पहन तो रुद्राक्ष की माला को कोई पहन सकता है male, female, baccha, bada, boda, koji भी पहन सकते हैं इसमें कोई इसके रिस्टिक्षन नहीं होती कि आप इसे नहीं पहन सकते हैं यह कोई दूसरा आदम से नहीं सकता हैं सभी इसे पहन सकते हैं जस्क्या रुल्स होते हैं जो कि मैं आपको इकिकर के step में बताता जाओंगा आपको यही चीज रहेगी कि अब कौन सा साइज लेना है आपको 5 mm से लेकर 8 mm तक का साइज मिलेगा अब यह 8 mm का साइज है और मुझे भी यह डाउट था कि 8 mm का ठीक रहेगा नहीं रहेगा जादा बढ़ा तो नहीं हो जाएगा क्योंकि अब मैं भी रोज कॉलेज जाता ह इससे मुझे एक भी कोई भी मिलग की प्रॉब्लम आज तक फेस नहीं हुई है कि हाँ इसकी वाज़ा से मुझे चूब रहे है या फिर ख्रोचे वगरा या कोई भी ऐसी चीज से कुछ भी नहीं हो है तो बहुत इची चीज है अब अगर आपने 5 mm में जाना है तो और चीज में आपका II कर e jaki करे तो नहीं की जो चौ 16 शाल से फ़िए वह इसे नहीं पहरण सकते इसके आप ki इनर फ्रीदम पीरीटि और मतलब आपका mental balance इस चीज में यह आपको help करता है आपकी inner growth के लिए mainly अब इसलिए मैंने इसे भी मंगाया था अब इसके लावा दूसरा जो है जैसे कि जो famous famous है mainly जो इसके दूसरा है वो है दूई मुखी दूई मुखी उसमें two-faced होता है अब उसको वो specifically like married couples के लिए होता है कि दोनों पती पत्नी उसे पहने तो यह उसमें बहुत ही अच्छा help करता है अब आपका relationship के लिए उसमें बहुत benefit हो देता है अब इसके इलावा जो तीसरा आता है शन मुखी शन मुखी मतलब six-faced उसमें बच्छे फेस होते हैं अब क्या रहता है कि six-faced वो specially जो बच्चे है बलाव कि जो 14-year से कम है यह उनके लिए help करता है यह उनके लिए होता है तो अगर आपने जैसे कि बच्चों के लिए मंगाना है तो वह best चीज है वह उससे कि होता है कि आपका like physical and mental growth में बच्चों को बहुत जादा help out करता है अब इसके लावा जो तीसरी जो जो एक और जो में है वो है गोरी शंकर अब गोरी शंकर के आता है कि अच्छी जैसे कि यह single single beats अलग अलग है गोरी शंकर में क्योंते है कि दो beats एक साथ जुड़े होते हैं बीच से जुड़े से रहते हैं तो वह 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 कोई लगा सकता है तो बट वह क्या है में ज्यादा आपका like spiritual उसमें वह ज्यादा help out करता है जैसे कि चाक्राज वगरा activation उस उन चीज़ों में वह ज्यादा help out करता है अब यह तो बात रही है जो में जो होते हैं कितने कितने टाइप की होते हैं अब इसके लाव जो next चीज़ है कि अब इसके उपर वीडियो बनाई हुई है आप मैं इसका लिंक डाल दूंगा आप वहां से प्लीज चेक कीजिएगा क्योंकि बहुत अच्छी रहती है इससे अब देख सकते हैं 8 मंथ हो चुके बट इसकी लाइफ अभी यह पहले जासी सेम दिख रही है तो उसमें आपको सारा निल जाएगा अब इसके इलावा की अब कंडिशनिंग कितना अब यह मिनिमम लेक जैसा कि मैंने अब इशा की साइस में जाके मैंने चेक किया था मिनिमम 6-8 मंथ के बीच में आपको एक वार कंडिशनिंग करनी होती है यह अच्छा रहता है आपकी माला के लिए अब अब बाहर जा रहा हूं तो मैं इसे लगा लेता हूं दिखाने के लिए यह कहीं मैं पाटी पूटी में जा रहा हूं तो अब इसे निकाल दो अगर आप ने लगाई है कोशिश कीजिए जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा आप इसको लगा कर रखे जस्कुछ चीज़ो अब नहाने जा रहे हैं अब नहाने भी अगर आप गरम पानी से नहा रहे है और साबुन बगार चाहिए तो उस केस में इसे निकाल दीजिए मैं भी उसी टाइम पर उसके लावा हर टाइम में इसको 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 यूज करता हूं मुझे कोई भी ऐसा फिल नहीं होता कि यह चूबरी यह फसरी है यह ऐसी कोई भी दिकत में नहीं फेस की एसके साथ तो यह बहुत यह चीज रहती है अब नेक्स चीज रहती है कि इसको बीड का साइज कि अपर है कि ये इंपोर्टरेंट होता थै Minister पद्ध कभी भी अफिव दो क्लेमाट पूरी कंपलीट नी होती है यह लग रहता यह उर्च करता है तो अब बिनदू को जोड़के 110 हो जाते है इसमें अब क्या ही कि जो कि मिनिमम 84 बीट्स की आपकी माला होनी चाहिए उससे जादा जितने मज़ी हो आप उसको पहन सकते हो और 84 बीट्स का मतलब है कि बिंदू को छोड़ के बाकि जो बीट्स है वह 84 होनी चाहिए मिनिमम अब क्या होता है कि जैसे कि फ्यूचर में डेफिनेटली इसमें कुछ ना तो आपका Crack हो गया है तो आप उससे खोल दीजे और उसी टाइम पर आप जो इसका जो दागा होता उसको भी आप चेंज सकते है नया दागा लगा सकते है तो ये चीज़ कर सकते है आप अब नेक्स्ट चीज़ जो है की चोटे और बड़े बीड्समें कोई अंतर होता है Marketing char буду पोअ करते हैं आप लीह दिए किसम अंटर होता है कि जो 5 अमेंगा की होता है रादर सुम्हित एक जिर्थ है कि अब ये क्या होते यह नी-चimporte erhalten पेडल पैड्से इन किया जाती है इने लिए नेचुरली पेड़ से गिरता है तो अब चांसे जो ना 8 mm है वो पूरा ग्रो हो जाता है जब मलब की जो फूरूट होता है यह पेड़ पूरा जब ग्रोजाता तब गिरता है तो यह जादा मात्रा में होते वेरेस 5 mm के कम होते तो उसी वज़से से वो price difference इसमें र अब इसके लावा और कोश्चंट जैसे कि क्या में अपनी माला किसी के साथ शेयर कर सकता हूं बिल्कुल नहीं आप इसको कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं करना है इसका ये बहुत बड़ा पॉइंट है अब मेरी माला है मेरे पास ही रही कि मैं इवन कोशिश कीजिए कि कोई अब इसके इलावा होता है कि अब मैं इस वो अगर मुझे ये पहननी नहीं है तो मैं इसको कैसे कर सकता हूं तो अगर आपने जैसे कि कोई आप लेक कोई ऐसा एक्शन करना है आप जैसे कि जिम के लिए जा रहे हो या फिर कोई कोई सब्सक्राइब की वाज़े से आपको समें हमेर ट्मिए तो उसके दो इसकी पूरी जो लाइस होथी वही खतब हो जाती है आपने क्या करना है कि या то आप जैसे की कॉट न रख धी है या कोई सिल्क का कपड़ा है उसमें रख धीजिए या फिर कॉपर कोई वैसल अंन मंदिर के पास वहाँ भी इसको रख दीज अब इसके लावा जो नाक्स जो कोश्चन है अब एक चीज हाँ बहुत से लोगों को यह था कि इसे माला को पहनते मलब रखते कि इस तरह से रखता हूं कि इसका जो बिंदू है वो हमेशा नीचे की तरफ रहे और अब मुझे कुछ लोगों कुछ फ्रेंड्स के कमेंट आये यह अगर आपके पास माला नहीं है तो अगर आप इस तरीके से रखते हैं यह बहुत ही इरिटेटिंग हो जाता है यह बार बार आपको टच होगा आपको ऐसा फील होगा कि कुछ नो कुछ मेरे यहां पर लग रहा है और उसके इलावा यह जो माला है यह एक्शली मूव कर अगर यह बैक साइड रहती है तो यह आपको यहां पर बहुत अजीव सा फील होता है आपको आपको ऐसा पीलोगे कि कुछ है कुछ चूर आए बार बार तो उससे अच्छा आप इसको इस तरीके से रहे तो बहुत अच्छा पेरिट रहता है और इसके लाए इसाथ से और म इस सबसे बड़ा कोशन जो लोगों है रहता है कि मुझे यह नौन वेज खाना चाहिए कि नहीं चाहिए अब मेरा यह कि जहां से मैंने यह ली है मैंने इश्याफ फाउंडेशन से लिए अब वहां कोई ऐसा कोई सच रूल नहीं कि नहीं आपको बिलकुल भी नहीं पहननी है या पहननी है अगर हां आपको कोई गाइड है जैसे कि आपको कोई पंडीत या कोई आपको गाइड करते कि हाँ आपने नहीं पहननी है आपको रुद्राक्षमाला पहननी है बट आपको यह चीज़े नहीं करने तो वह चीज़ों का दियान रखे बट अगर आप अपने doubt होंगे वो clear किये होंगे अगर फिर भी अभी अगर आपको लगता है कि हाँ कोई point मैंने miss out कर लिया है तो आप प्लीज मुझे comment कीजिएगा मैं आपको उसके बारे में जरूर आपको information देऊंगा help करूंगा प्लीज लाइक कीजिएगा video को and also subscribe my channel and अपने दोस्तों साथ भी share कीजिएगा कोई किसी को भी अगर informative लगी हो thank you very much have a nice day